और धर जबलपुर में शेड निर्मान के दौरान एक मजदूर के हाई टेंशन लाइन की चुपिट में आने से मौत हो गई पूरा मामला बरिला थाना श्वेतर का है जहां बरिला मार्केट में अनिल्जाहू के तीन मंजिल भवन में शेड निर्मान का काम चल रहा था इसी दौरान मजदूर राकेश विश्व कर्मा के हाथ से लोहे का पाइप पास से गुजर रही हाई टेंश्वन लाइन में टकरा गया जिससे मजदूर की मौके पर ही माउथ हो गई फिल्हाल पुलिस मामली की जाच में जुटी है तो उसमें जो लोहे के पाइप होते हैं उससे राकेश विश्व कर्मा को लोहे का पाइप सेड़ बनाते समय वहाई से हाई टेंशन लाइट के पार गुजर रहे हैं उससे टच होने की वज़ए से करेंट राड में आ जाने से उसकी डेथ हुई है और इस बदकिस उतना कुलि तो पुलिस मौखे के दखाल होती है अभी हम इसमें मर्ग पंजीवत करके जांच कर रहे हैं और जो इविडेंस आए हैं उसके आदार पे समय उतने की वह दो दबन निक्तावाई कियों करें झाल